जय श्री कृष्ण अमित्रों मेरी यूटूब चैनल श्रिष्टी ज्यानमा आप सबका स्वागत है दोस्तों आज बात करेंगे बहुत ही चर्चित विशय हनुमान जी की पूजापाठ के बारे में हनुमान जी की पूजापाठ कली यूग में सभी जगह देखी जाती है अधिकतर जो यूवर्ग है वो हनुमान चालीसा सुन्दरकान अब यादी हनुमान जी से सुन्दरकान पूजापाठ करते रहते हैं अब हनुमान जी की पूजापाठ है येरे चैनल पे कमेंट गया पूछा कि हनुमान जी की पूजापाठ विधी कैसे करते हैं च्या होती है और देखो सबसे पहले आज का जो वीडियो है यह है पहला भाग है हनुमान जी की पूजापाट से सम्मन्दित हनुमान जी जो हैं इनकी जो पूजा है उकल्यूग में बहुत जल्दी फल देने वाली होती है अगवान श्री राम के दोरा इनको परदान प्राप्त है जिरन जीवी होने का अजर अमर होने का अमर भी है अजर भी है अजर का मतलब सरीर जवान ही रहेगा सरीर भी जरजरता नहीं होगी इसलिए ये कैसा भी रूप धर्ण कर सकते हैं वृद्ध का जवान का बच्चे का तो इनकी पूजा ये से सरीर इस धर्थी पर विद्मान है अतयो इनकी पूजा सिग्र फल्दाय पुक्ती है अब इनकी पूजा कौन कर सकता है तो सबसे पहले यदि हम बात करें कई बार प्रशन उठता है कि बही इस्त्री जाती करे की नहीं करे तो जो सास्त्र पढ़े हैं जो कथाएं पढ़ी हैं उनमें इस्त्री जात्ती ने भी इस्त्रियों ने भी हनुमान जी की मंगलवार के वरत्त किया है और उनसे फल भी प्राप्त किया हनुमान जी भगवान के रूप में हैं भगान सीव के अवतार हैं तो इस्त्री जाती भी इनकी शेवा करशक्ती है बसर पे सिर्फ इनको हाथ नहीं लगाना इस पर्ष नहीं करना है हनुमान जी को बाकि ये मंत्र, कथा, सुन्दरकान, हनुमान चालिशा कर सकते हैं हनुमान जी की जो सेवा है, पुजा पाठ है, वो पांच साल से आप सुरू कर सकते हैं और जब तक आपकी जो उम्र है, वो साधी लैक हो जाए तब तक जब आप मतलब साधी के लिए परिपकु हो जाते हैं, लायक हो जाते हैं तो आपको हनुमान जी की सेवा को थोड़ा सा विराम देना चाहिए और आपके जो कुंडली के अगर देखा जाए, तो अश्टमेस है उसके जो स्वामी है, उन दोनों की आपको सेवा करने चाहिए इससे आपके जो मतलब वैवाहिक जीवन होगा, उसमें खुचाली आएगी जो आपका साथी रहेगा, पार्टनर रहेगा, वो भी आपको अच्छा मिलेगा क्योंकि अश्टम भाव हमारा विवास से सुख का भाव है, तो यह करना चाहिए, उसके बाद में हनुमान जी की सेवा पूजापाट हनुमान जी क्योंकि प्रमचारी है, तो विशेश द्यान रखा जाता है, उनकी पूजापाट में एक विद्यार्थी की तरह यह माने जाते हैं, तो साद्धक को भी विद्यार्थी की तरह ही होना चाहिए, अनुसासन प्रिये दूसरी बात करें, इनकी जो सेवा है, साद्धी के बाद में थोड़ीशी, मैंने जैसा आपको बताया कम हो जानी चाहिए नव ग्रह शांती के लिए भी इनकी पूजा सरवस्रिष्ण मानी भी है, इनकी पूजा से नो के नो ग्रह बैलेंस हो जाते हैं, नियंतरित हो जाते हैं मंगल के स्वामी हैं, मंगल किसी भी प्रकार से अगर बीडित है या अस्त है, तो इनकी सेवा अच्चिन फलदायब होती है राहू सही केतू की महादशा चल रही हो, अंतरदशा चल रही हो, जब वोचर बस परेशान कर रहा हो, तो भी आप अनमाजी की सेवा कर सकते हैं जैसे की अभी बात करें, विरिश्चिक रासी, मित्रम रासी में उचके राहू, अतला पूजा पाठ करेंगी इतना फल नहीं मिलता यदि आप कर्ज से परेशान हैं, तो भी आप अनमाजी की सेवा अवश्य करनी चीए, पूजा पाठ अवश्य करनी चीए मैंने लोगों का लात्मों तक का करजा दूर होते रुए देखा है, अनमाजी की सेवा से, पूजा पाठ से किस तरीके से करनी हैं, क्या क्या करना है, वो मैं आने वाले वीडियो में आपको बताऊंगा जदि आप competitive exam की तयारी कर रहे हैं, तो भी आपको हनुमाजी की सेवा अवश्य करनी चीए, दक्षन मुक्य हनुमाजी हों, तो अधबुद रहता है, उनकी सेवा करने से competitive exam में आपको काफी कुछ सफलताय मिलने लगती है, आपकी मैंने के रुप करम तो आपको करना ही है, जदि आपका लगन मजबूत नहीं है, 15 डिगरी से नीचे लगन हो, 24-25 डिगरी से उपर का लगन हो जाए, तो कमजोर होता है, तो भी आपको अनुमाजी की सेवा करनी चाहिए, यदि खस्टेश अस्टमेश के द्वारा निरोगी काया अगर आपकी खराब हो भी, ये मतलब आपको कोई न कोई ये सारे डिक समश्या है, मांजी की समश्या है, तो भी आपको अनुमाजी की सेवा अवश्य करनी चाहिए, गुरू राहू, सनी राहू, रेत बाधा, गुरू राहू, गुरू चांडाल दोस, मंगल अंगारा की योग, बुद्ध राहू, जड़त्व दोस, तो ये बल बुद्धी के भी दाता है, तो यगर ये युतियां आपकी है, सुय चंद्रमाग भी, अगर अमावश्य दोस भी है, तो आत्म बल कमजोर कर देता है, मारे इस्तिर नहीं रहता, तो भी आपको अनुमान जी की सेवा कर सकते हैं, तुझा पाट कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा आपको पल इसका मिले का, पित्री दोस हो, गुरू मंगल सूरिय है, और आपका दुद्ध भाव का स्वामी, फिल्डी तो तो भी अनुमान जी की सेवा अत्यत फलदायक होती है, वास्तु दोस में भी इनकी सेवा अत्यत फलदायक होती है, वास्त दोस हर राशी के लिए लग लग होता है, परमोशन, परमोशन यदि अमार से जो सीनियर हैं उनसे समार समंद अच्छे नहीं हैं, तो आपको भी हनुमान चालिसा या सुंदर कान, हनुमान जी की सेवा अवश्य कानी चाहिए, तुरंट परमोशन मिलता है, तंत्र मंत्र जादू टोना अगर हो तो भी करना हनुमान जी की सेवा बहुत ज़्यादा फलदायक हो जाती है, तंत्र मंत्र जादू टोना के ये सक्थ खलाब होते हैं, तुरंट ही उस चीज़ का ये सफाया कर देते हैं, जेल कोट केस अगर चल रहा है तो भी इनकी सेवा बहुत ज़दा फलदायक होती है विजय मिलती है पंचमुकी हनुमान जी की सेवा करने से तक्षणुकी हनुमान जी की सेवा करने से यतिंदलाब होता है तो ये हैं जो हन्मानजी की सेवा कर सकते हैं हन्मानजी की सेवा में थोड़ा सा ब्रह्मचारी, खाफालन अवश्य करना चाहिए क्रोध गरना, आलश्य करना, गाली देना सूर्यदेक के बाद तक सोना इस्त्री गवन, इस्त्री लंपट ओना अन्माजी की सेवा में नहीं आते या आप मास मीट गंदकी में रहते हैं जैसे कपड़े गंदे बैरते हैं साफ सफाई नहीं रखते हैं तो आपको अन्माजी की सेवा नहीं करने चाहिए उल्टा परेनाम आपको मिलेगा ये थे जो अनमाजी की सेवा कर सकते हैं, करनी चाहिए और इसका अदबुद्ला कलियोग में तुरंत मिलता है आगे आने वाले वीडियो में बताएंगे कि इनकी विधी क्या है, क्या इसको परसाद चाड़ाना चाहिए अनमाज चालिस अकब, कितनी करनी चाहिए, सुन्दरकान, क्या पूरा करना चाहिए, सब आपको बताया जाएगा बस आप लोग वीडियो को जिनको ये पता नहीं है, सेयर कर सकते हैं अपने माता पिता को, अपने भाई बंदों को, अपने यारों को, दोस्तों को, जो भी है, फेस्बुक वाटसप पर आप शेयर जरूर कीजिएगा, ताकि उनको गयां मिल सकें फिर मिलेंगे, नेक्ट वीडियो में तब तक लिए, जैश्री कृष्णा, सिरी रादे